Welcome guys, तो आपको फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आज का दिन का फर्स्ट टी टेन मैच होने वाला है C R D versus T V H के बीच में। दोनों ही टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, एक पॉइंट टेबल पे अभी फर्स्ट पोजीशन पे है, एक पॉइंट टेबल पे अभी सेकंड पोजीशन पे है। तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि ऐसे भी कुछ प्लेयर होंगे जिनके बारे में आपको पता नहीं होगा, लेकिन आज वो परफॉर्मेंस कर सकता है, क्योंकि भाई वो डेली दो ओवर बॉलिंग कर रहा है, ऊपर बैटिंग कर रहा है, लेकिन अभी तक परफॉर्मेंस कर नहीं सका, लेकिन आज कर सकता है। तो वो कौन-कौन सा प्लेयर है आगे आपको वीडियो में पता चल जाएगा, वीडियो को पूरा देखना। और इस वीडियो में टोटल 200 रुपीज़ का गिव अवे है, 200 रुपीज़ का मैंने गिव अवे रखा है। क्या करना होगा आगे मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखो, और उसके पहले अभी तक अगर टेलीग्राम से जुड़े नहीं हो तो जुड़ जाना, क्योंकि गिव अवे का अपडेट मैं टेलीग्राम में देने वाला हूँ। साथ ही साथ कोई भी फाइनल टीम होता है आफ्टर लाइनअप वो टेलीग्राम में दिया जाता है, ठीक है। और गिव अवे वगैरह जो भी अपडेट आता है टेलीग्राम में देते हैं, तो लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए मैच के बारे में थोड़ा बहुत आपको बताते हैं। तो सेम ग्राउंड पे होने वाला है। अगर पिच के बारे में बताए तो बैलेंस पिच आने वाला है, सबको इक्वली मदद मिलता है। एवरेज इसके यहाँ पे 95 से 105 तक होता है। लास्ट 29 मैच में 19 मैच बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने जीता है, बैटिंग सेकंड करते हुए 10 मैच जीता है, ठीक है। हेड टू हेड में जो मैच हुआ था लास्ट, अ, 23 दिसंबर को, जिसमें टी वी एच की टीम जीता था और सी आर डी का टीम 77 पे ऑल आउट हुआ था। तो इसमें जी पोप ने 3 विकेट लिया था, 69 रन भी किया था। एस जियोर्जो ने 30 रन किया है, के जेम्स ने 23 not out plus bowling भी किया है। ए एंटोनी ने 2 विकेट लिया, के कैबे ने 1 विकेट, जे जेम्स ने 1 विकेट लिया है। सी आर डी की तरफ से ए अंतर्जन ने 39 प्लस एक बार बॉलिंग भी किया था, जे मार्सलिन ने 1 विकेट लिया था। और जो 1 तारीख को मैच हुआ था इन दोनों के बीच में, उसमें सी आर डी का टीम जीता था, टी वी एच का टीम 94 रन ओनली बना पाया था। इसमें से ए अंतर्जन ने 65 किया था, एम जोसेफ ने 17 प्लस 1 विकेट, डी नेड ने 14 प्लस 0 विकेट, जे मार्सलिन ने 1 विकेट, एल बाउचर 2 विकेट लिया था। टी वी एच की तरफ से जी पोप ने 0 पे आउट हुआ था, 1 विकेट लिया था। एस जी अर्जुन ने 18 रन, के जेम्स ने 38 रन, ए एंटनी 24, के कैबे 1 विकेट, बी जोसेफ 1 विकेट। तो के जेम्स हेड टू हेड में अच्छा खेला, इस, इस मैच में भी अच्छा खेला है, लास्ट जो भी मैच हुआ था इसमें भी 23 not out खेला है। तो 2 मैच खेला है इनके विरुद्ध, इस साल में दोनों ही अच्छा खेला है, ठीक है। इस सीरीज में अभी तक टी वी एच के टीम 10 मैच में 5 मैच जीता है, एक मैच चार, अ, चार मैच लॉस किया, एक मैच नो रिजल्ट था बारिश की वजह से। और पॉइंट टेबल पे अभी सेकंड पोजीशन पे भी है। इनके तरफ से स्टार्टिंग के ऊपर डाल सकते हैं Brian Joseph, D Alexander, death में बॉलिंग कर सकते हैं Alex Antony, G Joseph, J Joseph. तो अगर इनका टीम फर्स्ट बॉलिंग करता है तो A Antony and J Joseph important होने वाला है। हालांकि ए, ए एंटोनी को बॉलिंग नहीं मिल रहा है लास्ट 2-3 मैचेस से, अगर आज बॉलिंग मिलेगा तो अच्छा खेल सकता है, ठीक है।
होप करते हैं अगर बॉलिंग का ऑप्शन कम रहेगा फिर इसको बॉलिंग मिल सकता है। तो टीवीएच की तरफ से भाई जी पोप ओपनिंग के साथ साथ दो बार कंफर्म करेगा, तो एज अ कैप्टन का तो सबसे अच्छा ऑप्शन होने वाला है। एस जी और जे जो कि लास्ट मैच थर्टी सिक्स किया है, फिर एटीन, तो ये भी अच्छा खेल रहा है, लास्ट तीन चार पारी अच्छा खेल रहा है ये बंदा। फिर यहाँ से बी जोसेफ और एक कैप्टन मैच का अच्छा दावेदार है, क्योंकि भाई बॉलिंग के साथ साथ आपको तीन नंबर पर बैटिंग भी करके देगा। के जेम्स भाई हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है इसका, अगर चार नंबर पर आएगा तो इंपॉर्टेंट होने वाला है, अगर इनके टीम फर्स्ट बैटिंग करता है तो इनको लेके चलना अपनी टीम में, ठीक है। और एलेक्स एंटोनी आपको ज़्यादातर बैटिंग से ही पॉइंट देगा, लास्ट तीन चार मैचेस से बॉलिंग नहीं कर रहा, लेकिन उसके पहले जितने भी मैचेस खेला था बॉलिंग किया था, लेकिन बॉलिंग अभी नहीं मिल रहा था, उतना इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला। के का भी इसको भी बॉलिंग नहीं मिला लास्ट मैच में, हालांकि उसके पहले जितने भी मैचेस खेला है ज़्यादातर बॉलिंग किया है। जे जेम्स ने एक बार एक विकेट एक, एक बार डाल के एक विकेट लिया लास्ट मैच में। अलेक्जेंडर दो बार डाल के एक विकेट लिया है। ई मार्क को बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं मिला। जी जे जोसेफ जीरो विकेट एक बार डाल के, और हॉनर ने बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं किया है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा है भाई, जी पोप, एस जी और जे, बी जोसेफ, के जेम्स, ये चारों आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। और काबी को ले सकते हो, बॉलिंग शायद कर सकता है, पिछले मैच में नहीं किया था लेकिन हो सकता है कर सकते हैं। जे जेम्स भाई आपको डेथ में बॉलिंग करके देगा, लास्ट मैच में दो बार बॉलिंग भी किया था। डी अलेक्जेंडर के साथ भी आप जा सकते हो क्योंकि ये भी आपको लगभग दो बार बॉलिंग करके देगा। तो लगभग छः प्लेयर के बारे में मैंने, मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, जिसमें से स्टार्टिंग के ऊपर डालेगा बी जोसेफ और डी अलेक्जेंडर। तो भाई डी अलेक्जेंडर को आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, क्योंकि इनके तरफ से जो सी आर डी की तरफ से ए अंतर्जन एल बाउचर दोनों ही बढ़िया बैट्समैन है, ठीक है। तो बी जोसेफ को आपको लेके चलना है क्योंकि बैटिंग से भी आपको पॉइंट देगा, लेकिन डी अलेक्जेंडर को आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो क्योंकि ऊपर बॉलिंग करने आएगा और ऊपर बैट्समैन आपको अच्छा मिल जाएगा, ठीक है। और इनके तरफ से भी जो ओपनिंग के बॉलिंग करने आएगा J Alexander, L Lawsy, Darren Ned, L J Alexander and L Lawsy को आप लोग दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करके चलना, क्योंकि भाई इनका भी ओपनिंग बैट्समैन जो एस जॉर्ज एंड जी पोप बहुत बढ़िया प्ले करता है, ठीक है। बस ओपनर, ओपनर में एक बार कोई आउट हो जाता है फिर जल्दी जल्दी विकेट गिरता है, बी जोसेफ आउट हो जाता है जल्दी, लेकिन के जेम्स अच्छा खेलता है इनके विरुद्ध, ठीक है। तो अभी सी आर डी की तरफ से बात करें तो दस मैच में आठ मैच जीत के आ रहा है, दो मैच लॉस किया है और पॉइंट टेबल पे भी फर्स्ट पे चल रहा है। इनके तरफ से जे अलेक्जेंडर, एल लॉसी, डैरन नेट फर्स्ट में ओवर डालेगा, डेथ में बॉलिंग कर सकते हैं अली कंताजे, डैरन नेट, अली कंताजे लास्ट मैच में बॉलिंग किया नहीं है लास्ट तीन चार मैचेज में, तो डेथ में कौन बॉलिंग कर सकते हैं यहाँ से, माइका जोसेफ आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अली कंताजे भाई लास्ट चार पांच मैच में देखिए 45, 25, 67, 65, 21, 62 कितना अच्छा फॉर्म से गुजर रहा है। एज अ कैप्टन भाई इसका भी अच्छा ऑप्शन है। एल बाउचर लास्ट मैच में 42 किया है, बॉलिंग नहीं किया है, लेकिन भाई ये बॉलिंग कर सकते हैं आज के मैच के लिए क्योंकि बड़ा मैच है, सामने अच्छा टीम है तो बॉलिंग कर सकता है, लेकिन बैटिंग से आपको 42 not out कर दिया है।
तो बैटिंग या बॉलिंग दोनों में से आपको पॉइंट देगा, तो as a vice captain, captain का अच्छा ऑप्शन है। ये अंतर्ज भी अच्छा खेल रहा है तो इसको भी एज अ कैप्टन में ट्राई कर सकते हो, टीम का कैप्टन भी है। जे अलेक्जेंडर लास्ट मैच पे जीरो विकेट प्लस बारह रन, तो भाई दो ओवर के साथ साथ अगर बैटिंग से भी आपको पॉइंट देगा, तो तीन नंबर पे आ रहा है तो इंपॉर्टेंट होने वाला है। डैरन नेट अगर इनके टीम फर्स्ट बैटिंग करता है तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि फिर ये बैटिंग से भी आपको पॉइंट देगा, साथ ही साथ बॉलिंग से तो आपको पॉइंट देने ही वाला है, क्योंकि अच्छा बॉलर है। जेड जोसेफ लास्ट मैच में एक विकेट लिया एक ओवर डाल के, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, हर मैच में बॉलिंग नहीं मिलता है तो उतने इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला। माइका जोसेफ जो कि लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, चाहो तो इसके साथ जा सकते हो क्योंकि डेथ में ये बॉलिंग कर सकता है। जे राफेल जो कि लास्ट मैच में एक किया है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एक मैच में ओपनिंग भी किया था लेकिन उतना अच्छा खेला नहीं है, ठीक है। वाई रेगिस काफ़ी नीचे आ रहा है। जे मार्सेलिन लास्ट मैच में जीरो विकेट है, हर मैच में एक बार डालना है तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। एस थॉमस और शेरक्वान, ये भाई लास्ट मैच में एक बार डाल के एक विकेट लिया था। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा है? एल बाउशर, ए अंतराज, जे अलेक्जेंडर, डैरन नेट, चार इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ से। माइका जोसेफ पांच नंबर इंपॉर्टेंट प्लेयर, जे मार्सेलिन के साथ आप जाना चाहते हो तो जा सकते हो। तो एल लॉसी अगर खेलेगा ये भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, अगर खेलेगा तो फिर ये दो बार डालेगा कंफर्म, तो इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। लेकिन एल लॉसी आपको शुरुआत में बॉलिंग करते दिख जाएगा, अगर शुरुआत में बॉलिंग करेगा तो फिर आपको एस जॉर्जे किसी एक को ड्रॉप करके चलना है, ठीक है। तो प्लेयर के बारे में, मैच के बारे में सारा कुछ बता दिया। चलिए अभी डेमो टीम के बारे में आपको दिखाता हूँ। डेमो टीम दिखाने से पहले भाई एक बात बता दूँ, जो मैंने दो सौ रुपये का गिव रखा है, एक ही विनर को मैं दूंगा दो सौ रुपये। आपको क्या करना होगा, कुछ नहीं करना होगा, बस वीडियो में लाइक करना है और प्यारा सा एक कमेंट करना है, ठीक है। और जो कमेंट करेगा, जो विनर होगा वो सब्सक्राइब मस्ट है, अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपको मैं नहीं मिलने वाला गिव है, ठीक है। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, कमेंट करो, जिसका कमेंट मुझे अच्छा लगेगा मुझे, मैं उसका दो सौ रुपये दे दूंगा। और एक्टिव रहना, मैं कमेंट सेक्शन में आपको बता दूंगा कि भाई आप विनर हो एंड नंबर भी भेज देना, ठीक है। तो कुछ नहीं करना, अच्छा सा कमेंट करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक तो मस्ट है जो भी कमेंट करोगे। <clears throat> तो मेरा डेमो टीम होने वाला एस जी आर जी को रख रहा हूँ मैं विकेट के सेक्शन में, जी पो बे अंतर्ज बे जोसेफ काबे को आप लोग चाहो तो ले सकते हो, बॉलिंग भी कर सकते हो। एल वाउचर, डैरन नेट, जे अलेक्जेंडर, के जेम्स, भाई आज का ट्रम्प पिक होने वाला है के जेम्स, हेड टू हेड में बहुत अच्छा खेल रहा है बंदा, ठीक है। आज भी मौका मिलेगा तो अच्छा खेलेगा, टीम का कैप्टन भी है, तो इसके साथ हम अभी जा रहे हैं। आप चाहो तो किसी और के साथ भी जा सकते हो, माइका जोसेफ के साथ जा सकते हो, जे जेम्स, ए एंटोनी के साथ हम नहीं जाएंगे क्योंकि भाई ये बॉलिंग नहीं कर रहा पिछले कुछ मैचेस से। फिलिप ने लास्ट मैच खेला नहीं है, इसके पहले जो मैच खेला था उस पर दो बार बॉलिंग किया है, उसके पहले भी दो बार बॉलिंग कर, किया है, ठीक है। तो ये बॉलिंग करेगा दो बार कंफर्म, तो इसके साथ चलो J James and Micah Joseph के साथ यहाँ से आप जा सकते हो। तो यहाँ से आपको बॉलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा चार, और इस टीम की तरफ से भाई आपको बॉलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, ये पाँचों, ठीक है। सर के जेम्स बॉलिंग नहीं करता तो इस टीम की तरफ से भी आपको चार बॉलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। कैप्टन आपको किसको देना है, जी पोप हमारा कैप्टन रहेगा, एल बाउचर या फिर ए अमताजे को आपको वाइस कैप्टन देना है। ए अमताजे आपको बस बैटिंग से पॉइंट देगा, एल बाउचर आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकता है। और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस डी, डी नेट को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस ट्राई करना अगर इनके टीम फर्स्ट बैटिंग करता है। के जेम्स को भी as a captain vice grand league में ट्राई करना, इनके सिलेक्शन आठ परसेंट है, ठीक है। आज के मैच के लिए डिफरेंशियल पिक के जेम्स होने वाला है। तो गिव अवे के लिए क्या करना होगा आपको तो मैंने बता दिया है। और ये मेरा अभी के लिए टीम है, फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम मिलेगा आफ्टर लाइनअप आपको टेलीग्राम में, उसका लिंक मैं आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप लोग ज्वाइन हो जाना, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।